देश के ज्यादातर राज्यों में मानसून ने दस्तक दे दी है, लेकिन पहली बारिश का आगाज ऐसा रहा कि हर ओर हाहाकार मच गया। पूरब से लेकर पश्चिम और उत्तर से लेकर दक्षिण तक मूसलाधार मुसीबत दिखाई दे रही है और मौसम विभाग की माने तो आने वाले पाँच दिनों में देश के ज्यादातर राज्यों में भारी से बहुत भारी बारिश की संभावना है।
पिछले 24 घंटे में देश के कई हिस्सों से ऐसी तस्वीरें आई है जो सिरहन पैदा करती हैं। मगर सावधान, अभी तो ये ट्रेलर मात्र है। ये तो मौसम के प्रहार की बानगी है, आगे जल प्रलय बाकी है। जी हाँ, पूरे देश में मानसून की दस्तक के साथ ही आसमानी आफत का सामना करना पड़ सकता है। अगले तीन से चार दिनों तक 25 राज्यों के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मानसून की पहली दस्तक से ही देश में हाहाकार मचा हुआ है, लेकिन मौसम विभाग की माने तो ये परेशानी अभी तो सिर्फ शुरू हुई है। मध्य भारत के लिए अगले तीन से चार दिनों के दौरान भारी से बहुत भारी वर्षा, आंधी और बिजली गिरने की संभावना है। दक्षिण भारत में भी अगले पाँच दिनों के दौरान बारिश और बिजली गिरने की संभावना है। आज केरल में भारी से बहुत भारी बारिश, तो वहीं कर्नाटक में भी 30 जून तक तेज बारिश होने की संभावना है। गोवा, गुजरात, मध्य महाराष्ट्र के तटीय क्षेत्रों में भी भारी से बहुत भारी वर्षा होने का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के अलर्ट के मुताबिक कई राज्य ऐसे हैं बारिश मुसीबत बन सकती है। वहीं कई राज्यों में मध्यम बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। तेज बारिश के साथ बिजली गिरने की आशंका के बीच मौसम विभाग की ओर से किसानों को भी अलर्ट किया गया है। पहाड़ों पर बारिश से लैंडस्लाइड, समुद्र में तूफान आने का भी अलर्ट है। ऐसे में एक बार फिर समंदर में ऊंची ऊंची लहरें उठ सकती है। जाहिर है मानसून ने गर्मी से राहत तो जरूर दी है, लेकिन महज चंद दिनों की बरसात में देश के ज्यादातर हिस्सों में जल सैलाब का खतरा पैदा हो गया है। Bureau report, Zee Media.